Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam trend YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Agriculture के बारे में। इसमें Agriculture से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे उन सभी को हम लोग कवर करेंगे, ठीक। और हमारा ये लेक्चर नंबर वन होगा, इसको हम लोग पूरा सीरीज कंप्लीट करेंगे जिसमें हम लोग कृषि से संबंधित जो भी प्रश्न होंगे उन सभी को डिस्कस करेंगे। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। और अब मैं आपसे पाँच क्वेश्चन पूछूंगी, अगर आपको इन पांच क्वेश्चन के आंसर आ रहे होंगे तो आपके लिए वीडियो उतना बेनिफिशियल नहीं होगा, लेकिन अगर नहीं आ रहे होंगे तो आप वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि इससे आपको पता चलेगा कि कितना डीप लेवल तक यहाँ पे आपको स्टडी कराया जाएगा। तो पहला क्वेश्चन था आपका हमारा कि स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री कौन थे। क्वेश्चन क्या आपका, स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री कौन थे। नेक्स्ट है हमारा कि national bureau of soil survey के अनुसार भारत को कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में बांटा गया। आपने जलवायु क्षेत्र तो पढ़े होंगे लेकिन पारिस्थितिक क्षेत्र आपने नहीं पढ़ा होगा। तो हमारा है कि national bureau of soil survey के अनुसार भारत को कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्रों में बांटा गया है। इसके अलावा थर्ड है हमारा कि भारतीय कृषि का इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखा है। फिर हम लोग बात करते हैं कि रे किससे संबंधित है, क्या ये किसे, क्या ये किसी फसल का नाम है या खेती का प्रकार है, ठीक है, और अगर है तो किस प्रकार की खेती का प्रकार है। और इसके अलावा कि जो झूम खेती होती है उसको राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है, झूम खेती को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये हैं आपके पांच क्वेश्चन और इस सीरीज को देखने के बाद आपके ये सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे अगर आपको नहीं आ रहे होंगे। शुरू करने से पहले आप लोग इन सभी विषयों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसकी फ्री वीडियो क्लासेस आपको प्लेलिस्ट में अवेलेबल होंगी। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे indian geography का। ये हमारा टॉपिक कौन सा है, कृषि। इसमें हम लोग अगर बात करें तो 2011 की जनगणना के अनुसार देश की कुल आबादी का कितने परसेंट लोग कृषि में संलग्न हैं, तो इसमें हम लोग बात करेंगे 55% लोग। कितने परसेंट? 55% लोग कृषि में संलग्न हैं 2011 की जनगणना के अनुसार। अगला क्वेश्चन हमारा, देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय विद्यालय की स्थापना कब हुई थी? यह स्थापना की गई थी जवाहरलाल नेहरू के द्वारा 17 नवंबर 1960। कब हुई है? 17 नवंबर 1960 को। और इसका नाम क्या है? उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय। इससे हमारा एक और क्वेश्चन तैयार होता है कि देश में जो पहला कृषि विश्वविद्यालय है वह किस स्टेट में खोला गया था? तो यूपी में खोला गया था पहला कृषि विश्वविद्यालय, ठीक। कहाँ पे? तो पहले जिस समय यह खोला गया था उस समय यह उत्तराखंड टेरिटरी में आता था। कहाँ पे था? उत्तराखंड में। किस नगर? पंतनगर, उत्तराखंड। लेकिन वर्तमान में अगर हम लोग इसकी बात करें तो वर्तमान में यह टोटली कहाँ पे है? यूपी में है, ठीक।
इस समय इसका नाम चेंज, पहले इसका नाम था उत्तर प्रदेश कृषि विश्वविद्यालय और अब इसका नाम चेंज करके कर दिया गया है गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, जो कि कहाँ पे है? यूपी में है। ठीक, अब बात आती है, अगर हम लोग बात करें शेड्यूल की, आपको पता है हमारे संविधान में कुल बारह अनुसूचियां हैं और अगर हमसे पूछ ले कि जो कृषि है या किस अनुसूची में दी गई है, कृषि के बारे में किस अनुसूची में बताया गया है, तो सातवीं अनुसूची में। कौन सी अनुसूची में बताया गया है? सातवीं अनुसूची। अनुसूचियों में जो सातवीं अनुसूची, इसमें हमें बताया गया है तीन सूचियां हैं। एक तो हमारा होगा राज्य सूची, दूसरा होगा केंद्रीय सूची और तीसरा होगा हमारा समवर्ती सूची। ठीक, तो क्वेश्चन आता है कि कृषि किस सूची का विषय है? कृषि हमारा पहले तो राज्य सूची का विषय था, कृषि की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो यह पहले राज्य सूची का विषय था, लेकिन सन 2006 से यह समवर्ती सूची का विषय हो गया है। ठीक, आपको पता है कि केंद्रीय सूची पर संसद कानून बनाती है और राज्य सूची पर स्टेट गवर्नमेंट, जबकि समवर्ती सूची में जो भी सब्जेक्ट होते हैं उनमें दोनों कानून बनाते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा कि कृषि किस सूची का विषय है? समवर्ती सूची का विषय है। और ये जो तीनों सूचियां ये कहाँ से ली गई हैं? ऑस्ट्रेलिया से ली गई हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन हमारा, भारत अपने कितने परसेंट भाग पर कृषि करता है? तो भारत अपने 51 परसेंट, इक्यावन परसेंट, अगर मान लीजिए भारत के अगर हम लोग एरिया की बात करें 100 परसेंट है, तो इसमें भारत 51 परसेंट भाग पर कृषि करता है। जबकि अगर हम लोग अदर देश का इसका कंपैरिजन करें तो चाइना 11 परसेंट भाग पर करता है, कनाडा 5 परसेंट और यूएसए करता है 20 परसेंट। इसको आपको अगर बात करें हम लोग PCS के एग्जाम में तो अरेंज करने के लिए आ सकता है कि अरेंज करिए कौन सा स्टेट है, कौन सा देश है जो किस एरिया पे खेती करता है। तो नंबर दो पे हमारा भारत के बाद क्या आ जाएगा? यूएसए आ जाएगा। ठीक है, इक्यावन परसेंट पे भारत कर रहा है, बीस परसेंट पर यूएसए कर रहा है, चीन कर रहा है ग्यारह परसेंट पे, और उसके बाद है हमारा कनाडा। अगला हमारा, स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री थे पंजाब राव देशमुख। क्या नाम है इनका? पंजाब राव देशमुख इनका नाम है, और ये स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री थे। अगर हम लोग बात करें कि देश के आज़ाद होने से पहले अंतरिम सरकार बनी थी, तो उस समय जो अंतरिम मंत्रिमंडल था हमारा, उसमें कृषि एवं खाद्य मंत्री किसे बनाया गया था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। यहाँ पे क्या है, आज़ादी से पहले भी एक अंतरिम सरकार बनी थी, उसमें कृषि एवं खाद्य मंत्री किसे बनाया गया था? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। लेकिन अगर आपसे बात करें कि स्वतंत्र भारत के पहले कृषि मंत्री कौन थे, तो हमारा होगा पंजाब राव देशमुख। अगला हमारा कि भारत में कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं? कृषि जलवायु क्षेत्रों की बात करें अगर हम लोग तो भारत में कुल पंद्रह कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। और इसी तरह अगर हम लोग बात करें यूपी में, तो ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, यूपी में भी पूछा जाता है कि कितने कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। यूपी में हमारे नौ कृषि जलवायु क्षेत्र हैं। कितने हैं? नौ कृषि जलवायु क्षेत्र।
फिर है हमारा national bureau of soil survey. Soil मतलब क्या होता है? हमारा मिट्टी सर्वे, ठीक है। तो national bureau of soil survey के अनुसार भारत में कुल कितने कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं? तो कुल 20 कृषि पारिस्थितिक क्षेत्र हैं। कितने हैं? 20। जलवायु क्षेत्र की बात करें तो 15 और पारिस्थितिक क्षेत्र की बात करें तो 20। उप क्षेत्रों में ये जो पारिस्थितिक क्षेत्र है इनको कुल कितने उप क्षेत्रों में बांटा गया है? तो 60। पारिस्थितिक क्षेत्रों को कुल 60 उप क्षेत्रों में बांटा गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन हमारा, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई है 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में। कब हुई है? 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस में। इसमें कृषि से रिलेटेड जो भी रिसर्च होते हैं वो यहीं होते हैं, ठीक है। और कहाँ पे है? तो कृषि भवन नई दिल्ली। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? नई दिल्ली। डायरेक्टली क्वेश्चन आता है कि कृषि अनुसंधान परिषद कहाँ पे है, तो हमारा सही आंसर क्या होगा? नई दिल्ली। अगला क्वेश्चन हमारा कि भारतीय कृषि का इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो यह पुस्तक लिखा गया है मोहिंदर सिंह रंधावा के द्वारा। किसके द्वारा लिखा गया है? मोहिंदर सिंह रंधावा के द्वारा लिखा गया है भारतीय कृषि का इतिहास। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं हम लोग। अब सीधे हम लोग आ जाएंगे कि भारत में फसल ऋतुओं के बारे में, कितनी फसल ऋतुएं हैं और किस ऋतु में कौन सी फसल बोई जाती है। अगर हम लोग बात करें भारत में तो कुल 3 फसल ऋतुएं हैं, खरीफ फसल, रबी की फसल और जायद की फसल, ठीक है। जिसमें एक होता है मानसून काल की फसल, दूसरा होगा हमारा शीत ऋतु की फसल, फिर होगा हमारा ग्रीष्म ऋतु की फसल। तो देखते हैं सबसे पहले हम लोग खरीफ की फसल के बारे में। इसमें से किस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं, जैसे क्वेश्चन आ जाएगा कि किसकी बुआई कब होती है और कटाई कब होती है और कौन सी फसलें हैं जो खरीफ फसल में बोई जाती हैं। उसी तरह रबी की फसल में भी सेम क्वेश्चन आता है, तो ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, इसको हम लोग बहुत ही ईजिली याद कर लेते हैं। खरीफ की फसल अगर हम लोग बात करें तो इसकी बुआई होती है जून जुलाई में, ठीक है। कब होती है? जून जुलाई में। और इसकी कटाई कब होती है? इसकी कटाई हो जाती है अक्टूबर में, मतलब गर्मी जब बरसात आता है, हमारा मानसून शुरू होता है जून में, 15 जून से वैसे हमारा मानसून शुरू होता है, तो मानसून शुरू होते ही इसकी बुआई हो जाती है और अक्टूबर ठंडी शुरू होने के पहले ही इसकी कटाई हो जाती है। इस वजह से इसे कौन सी फसल कहते हैं? इसे कहेंगे हम लोग मानसून काल की फसल। कौन कौन सी मुख्य फसल है? खरीफ की फसल की बात करें तो इसमें मुख्य फसलें कौन कौन सी हैं? इसमें हमारा धान, ज्वार, बाजरा, मक्का। दलहन की बात करें तो मूंग, उड़द और सोयाबीन। उसी तरह तिलहन की बात करें तो मूंगफली, सूरजमुखी, ठीक है। कपास और तंबाकू, क्वेश्चन आता है, इसको याद रखिएगा कि कपास और तंबाकू किस ऋतु की फसलें हैं, तो खरीफ की फसल है, ठीक है। किस प्रकार की फसल है? खरीफ की फसल है कपास और तंबाकू।
फिर हम लोग बात करते हैं रबी की फसल के बारे में। रबी की फसल हमें सूर्य की ज़रूरत कब होती है, धूप की ज़रूरत कब होती है? जब ठंडी होती है। तो रबी की फसल सीधे याद कर लीजिए कि, कि कब की फसल है, शीत ऋतु की फसल है और इसकी बुआई होती है अक्टूबर नवंबर में। जैसे ही हम लोग खरीफ की फसल को काट लेते हैं, फिर अक्टूबर नवंबर में बुआई शुरू हो जाती है रबी की फसल की, ठीक। और इसकी कटाई कब होती है? इसकी कटाई होती है अप्रैल मई में। अप्रैल मई में इसकी कटाई हो जाती है। और इसमें मुख्य फसलें कौन-कौन सी हैं? गेहूं, ठीक। खरीफ की फसल में हमारा धान था, जबकि गेहूं की अगर बात करें तो गेहूं का कौन से मौसम की फसल है? रबी, शीत ऋतु की फसल है। जौ, सरसों, चना और गन्ना, ठीक है, ये सब कब की फसल है? रबी की फसल है। अगला हमारा जायद की फसल। जायद की फसल को हम लोग कहते हैं ग्रीष्म ऋतु की फसल। इसमें नमी को लंबे समय तक धारण कर सके उस समय की यह फसल है। क्यों? क्योंकि इस समय आर्द्रता की कमी होती है। इसमें क्या आएंगे? जिसमें पानी ज्यादा पाया जाता है, जैसे खरबूजा, तरबूज, खीरा, ककड़ी, ठीक है, इनमें पानी ज्यादा पाया जाता है। ठंड, गर्मी जब बहुत ज्यादा पड़ती है तो हम लोग इस फसल, इस सब जितने भी फ्रूट्स हैं इनका प्रयोग करते हैं। तो याद रखिएगा ये हो गए हमारे जायद की फसल। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं krishi k prakaar में। अब krishi k prakaar में जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन हमारा पूछा जाता है वह पूछा जाता है झूम खेती से, ठीक है। क्या होता है झूम खेती? स्थानांतरण कृषि को क्या कहते हैं? झूम खेती कहते हैं, ठीक है। इसको क्या कहते हैं? बुश फैलो भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या किया जाता है, एक जगह पे जंगल काट करके वहां पे खेती किया जाता, फिर उसके बाद नेक्स्ट जगह पे, ठीक है, वहां पे दोबारा खेती नहीं किया जाता है, झूम खेती को कहा जाता है, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें कि झूम खेती नाम कहाँ पर है, तो झूम खेती बोला जाता है असम में। अब अलग-अलग देशों में और भारत के अलग-अलग प्रदेशों में इसका अलग-अलग नाम है। तो देखते हैं इसका कौन-कौन सा नाम है जो ज्यादा प्रचलित है, ठीक। वियतनाम और लाओस में इसे रे कहते हैं। क्या कहेंगे इसको? रे कहेंगे वियतनाम और लाओस में, ठीक। ये क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं। टावी कहते हैं मालागासी में, इसको टावी, झूम खेती को मालागासी में टावी कहते हैं। अगर हम लोग बात करें अमेरिकी देशों में, तो अमेरिकी देशों में इसे क्या कहते हैं? मिल्पा। क्या कहेंगे? मिल्पा। ग्वाटेमाला में इसे कहेंगे इलाची। ग्वाटेमाला में क्या कहते हैं झूम खेती को? इलाची। चेन्ना, चेन्ना कहते हैं श्रीलंका में, ठीक है। श्रीलंका में अगर इस तरह आप देखेंगे तो श्रा में क्या है, दो बार देखेंगे अगर तो इसमें दो तरह के नाम है, तो याद कर लीजिए चेन्ना कहाँ पे है? श्रीलंका में है। मसोले कहाँ पे कहते हैं? मसोले कहते हैं कांगो में। फैंग कहाँ पे कहते हैं? फैंग कहते हैं भूमध्य रेखीय प्रदेशों में इसको फैंग कहते हैं। फिर है हमारा टुंगिया। टुंगिया कहाँ पे कहते हैं? म्यांमार में कहते हैं टुंगिया। झूम खेती को म्यांमार में टुंगिया कहते हैं, ठीक। फिर हम लोग बात करते हैं बेवार या डहियार। ये याद रखिएगा, ज्यादा इंपॉर्टेंट है अगर आप वनडे एग्जाम की तैयारी कि बेवार या डहियार क्या है, तो बुंदेलखंड में झूम की खेती का प्रकार है, ठीक। फिर हमारा बस्तर छत्तीसगढ़ में इसको क्या कहेंगे? दीपा कहते हैं, ठीक है।
उसके बाद है हमारा वत्रा। वत्रा कहाँ कहते हैं? दक्षिण पूर्वी राजस्थान में इसको क्या कहेंगे? वत्रा कहते हैं दक्षिण पूर्वी राजस्थान में। आंध्र प्रदेश में इसको पोंडू कहते हैं। क्या कहेंगे? पोंडू। केरल में इसको कुमारी कहते हैं। और उसके बाद हमारा लास्ट है कि उड़ीसा में इसे क्या कहते हैं? तो उड़ीसा में कहते हैं इसको कमान, विंगा या धावी। उड़ीसा में क्या क्या कहते हैं? कमान, विंगा या धावी। तो ये थे हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग देखेंगे कि कैश क्रॉप या कॉमर्शियल क्रॉप किसे कहते हैं, ट्रैप क्रॉप किसे कहते हैं, एनर्जी क्रॉप, ठीक है, या कंटूर कृषि, इन सभी के बारे में हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पार्ट में। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। इसके अलावा अगर इसमें कोई भी मॉडिफाई मॉडिफिकेशन करना तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट पार्ट जल्दी ही अपलोड होगा, ठीक। तो वीडियो को अपने फ्रेंड्स में और जितने भी एजुकेशनल ग्रुप है उसमें ज़रूर शेयर किया करिए। और अगर आपके वीडियो पे ऐड आता है तो ऐड को स्किप मत किया करिए, ऐड को पूरा देखा करिए। Thank you friends, thank you so much.